देखिए ये NCERT physics numerical, numerical number 2.23। जरा देखिए क्वेश्चन क्या है, ध्यान से समझिएगा। देखिए NCERT के numerical में एक खास बात होती है कि बहुत जल्दबाजी में केवल आपने फार्मूला लिखा हुआ आंसर आ गया, ऐसा नहीं होता है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि an electrical technician requires a capacitance of 2 microfarad. एक टेक्नीशियन है उसको 2 माइक्रोफैरेड का एक र-, एक Capacitance चाहिए, ठीक है, in a circuit across a potential difference of 1 kilo volt. मतलब उसको जो Capacitance चाहिए, कैपेसिटर, वो कितने का चाहिए, 2 माइक्रोफैरेड का चाहिए, चाहिए मतलब। और उसे जहाँ पर अप्लाई करना है जिस वोल्टेज पे, वो वोल्टेज कितना है, 1000 वोल्ट है, इस पे चाहिए, इस पे उसको अप्लाई करना है, ठीक है। A large number of 1 microfarad capacitors are available to him in which can be with-, withstand a potential difference not more than 400 volt. उसके पास 1 माइक्रोफैरेड के बहुत सारे कैपेसिटर्स हैं और वो जो कैपेसिटर हैं वो 400 वोल्ट से ज़्यादा झेल नहीं सकते, क्योंकि 400 वोल्ट से ज़्यादा अगर कर दोगे या कहो वो डिस्चार्ज हो जाएगा या ख़राब हो जाएगा, जल जाएगा, जो भी आप कहें। भाई एक कैपेसिटर क्या करता है, कैपेसिटर चार्ज को स्टोर करता है, लेकिन चार्ज की स्टोरिंग की एक कैपेसिटी उसकी होती है ना, इसके बाद अगर उसकी कैपेसिटी आप बढ़ाओगे, वोल्टेज बढ़ाते जाओगे तो एक समय क्या आएगा, वो लीकेज हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, यानी वो 400 वोल्ट से ज़्यादा वो बियर नहीं कर सकता। और वोल्टेज कितना है, 1000 वोल्ट, और वो भी उसके पास जो कैपेसिटर अवेलेबल है वो 1 माइक्रोफैरेड के हैं, चाहिए कितने, 2 माइक्रोफैरेड के। तो वैसे आप जानते हैं अगर 1 माइक्रोफैरेड 1 माइक्रोफैरेड के दो कैपेसिटर पैरेलल में लगा दिए जाएं तो कितना कैपेसिटर हो जाएगा, मिल गया। लेकिन मजबूरी है, 2 माइक्रोफैरेड तो मिल गया, उसके साथ एक कंडीशन लगी हुई है कि आपका जो कैपेसिटर अवेलेबल है वो 400 वोल्ट से ज़्यादा, वोल्ट से ज़्यादा झेल नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये कह ये रहे हैं कि, अ, suggest a possible arrangement that require a minimum number of capacitors, मतलब किस प्रकार से वो minimum number of capacitor choose करे कि उसकी कंडीशन भी फुलफिल हो जाए और जो गिवन है कंडीशन वो भी फुलफिल हो जाए। ज़रा उसको ध्यान से समझिएगा। हमने, हमने कहा सपोज करिएगा कि हमने पहले एन कैपेसिटर्स लिए, ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन टफ नहीं है। हमने एन कैपेसिटर्स लिए इस प्रकार से सीरीज में, कितने कैपेसिटर हैं, एन कैपेसिटर है। इस प्रकार से बहुत सारे कैपेसिटर लगे हैं, एन कैपेसिटर लगे हुए हैं, और इसको हमने जोड़ किससे दिया, 1000 वोल्ट से जोड़ दिया। 1000 वोल्ट जो सप्लाई उसके पास है उससे जोड़ दिया, 1000 वोल्ट। 1 किलो वोल्ट मतलब क्या होता है, 1000 वोल्ट, ठीक है। और ये जो कैपेसिटर है इन सबकी कैपेसिटी कैसी है, इक्वल है। तो सबकी कैपेसिटी को हमने क्या मान लिया, सी मान लिया। सबकी क्या मान लिया हमने, सी मान लिया। अब बताइए सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या चीज़ सेम रहती है, चार्ज सेम रहते हैं, यानी चार्ज यानी करंट सेम दौड़ी, यानी चार्ज सेम दौड़ेगा। यानी कि ये जब चार्ज यहाँ से चलेगा, अब चार्ज दिखा नहीं रहे लेकिन दिखा देते हैं, अगर क्यू चार्ज जा रहा है तो सबके पास चार्ज सेम रहेगा, सबकी कैपेसिटी सेम है तो सबका वोल्टेज भी सेम होगा। मतलब समझ गए, मतलब इसका वोल्टेज भी वी हो जाएगा, वी वन हो जाएगा, इसका वोल्टेज भी वी वन हो जाएगा, इसका वोल्टेज भी वी वन हो जाएगा, इसका भी वी वन हो जाएगा। टोटल वोल्टेज कितना आपने सप्लाई किया है, 1000 जो है ये कितने में ब्रेक हो गए, एन में ब्रेक हो गए, तो हर एक का वोल्टेज कितना मिला है, थाउजेंड बाई एन। यानी कि जो वी वन होगा वो क्या होगा, वन थाउजेंड बाई एन। यानी एक कैपेसिटर का वोल्टेज कितना होगा, थाउजेंड अपान एन होगा। लेकिन आपसे एक कंडीशन दे दी गई इन्होंने, according to the question, according to the question ये जो थाउजेंड बाई एन है ये एक कैपेसिटर का वोल्टेज है और वो कितना बियर कर सकता है, 400 या उससे कम। यानी ये वैल्यू आपकी लेस आर इक्वल टू कितनी होनी चाहिए, 400। यानी कि 1000 upon 400 is less or equal to N, यानी N is greater or equal to कितना आएगा ये 2.5। मतलब सीरीज में आपके कितने कैपेसिटर होने चाहिए, 2.5 से ज़्यादा। यानी कि हम कह सकते हैं एन इज इक्वल टू कितने होने चाहिए, कम से कम 3। मतलब सीरीज में कम से कम 3 कैपेसिटर आप लगा सकते हैं, उससे कम नहीं लगाओगे। क्यों? अगर आपने कम लगा दिए, मान लिया आपने कहा हम तो 2 ही लगाएंगे, अरे भाई साहब 2 लगाओगे ना तो हर एक का वोल्टेज कितना हो जाएगा, है 500 वोल्ट हो जाएगा, और उसकी बियरिंग कैपेसिटी कितनी है, 400, तो हालत खराब हो जाएगी। पहली बात। दूसरी बात, अगर आपने कहा ठीक है आपने 3 लिखा हम 5 लगा दें, लगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन 5 लगाने में दिक्कत होगी ना, जब सीरीज में आप कैपेसिटर लगाओगे तो उसकी वैल्यू क्या होगी। देखिए आपने कितने लगाए, 3 लगाए, ठीक है, तो अगर 3 कैपेसिटर आपने लगाए कम से कम, इससे ज़्यादा लगा सकते हैं ना भाई, कम से कम 3 होने चाहिए ना। 2.5 का मतलब क्या होता है, अब आप कहेंगे 2.5 का मतलब होता है 2 कैपेसिटर और एक कैपेसिटर की एक प्लेट, दूसरी लगाएंगे नहीं, आधा हो जाएगा, तो कैपेसिटर थोड़ी होगा वो, ठीक है। तो आप कम से कम 3 लगाओगे ना। अगर 3 का Capacitance 1 माइक्रोफैरेड 1 माइक्रोफैरेड होगा तो इसका इक्विवेलेंट कितना आएगा, वन बाई थ्री। अगर आप वैल्यू बढ़ा दोगे और चार लगाओ पाँच लगाओ तो कैपेसिटर घट जाएगा बढ़ जाएगा, घटता जाएगा ना। हमको तो टू माइक्रोफैरेड चाहिए, तो मजबूरी है कि तीन से कम हम लगा नहीं सकते। तो सीरीज में कितने लगाएंगे, प्रूफ हो गया कि यानी in series we use minimum three. इस, इस पॉइंट को पहले पहुंचिए आप। यानी आपने क्या देखा कि in series minimum three capacitor are connected, three capacitors are connected, are connected. अब देखो ध्यान से, अगर अब आप कहेंगे तीन से ज़्यादा भी हम कर सकते हैं, तीन से ज़्यादा करने से फ़ायदा ये हो जाएगा ना कि वोल्टेज ये कम हो जाएगा लेकिन कैपेसिटी घट जाएगी। तो अब क्या करें, देखो ध्यान से, अब मैं इसको रब करता हूँ, यानी कि तीन आप एक सीरीज में लगाएंगे, तीन आपने एक सीरीज में लगाया, एक सीरीज में वन ये लगाया, वन ये लगाया, वन ये लगाया, इस प्रकार से तीन लगाया है ना। इसी प्रकार से हमने और एक सीरीज बनाई तीन तीन की, ऐसे तीन तीन की सीरीज बनाई, और इसमें कितनी बना दी हमने, एम रोज बना दी, एम रोज। कितनी रोज है ये, एम रोज है, ठीक है। जरा देखिए ध्यान से, अगर आप यहाँ पर वोल्टेज इस प्रकार से बैटरी से जोड़ते हो, क्योंकि आप जानते हैं ना सबको एक पॉइंट से ऐसे जोड़ दिया आपने, वो ऐसे जोड़ा नहीं गया है एक्चुअली में, सबको यहाँ से कहीं से जोड़ा गया है, है ना, ऐसे ऐसे यहाँ से ऐसे जोड़ दिया गया है, ऐसे जोड़ा गया है, ठीक है, ऐसे बनाओ ज़्यादा ठीक रहेगा। ये ऐसे जोड़ा गया है, ये ऐसे जोड़ा गया है, ये ऐसे जोड़ा गया है, इस प्रकार से ये जोड़े गए हैं एम रोज। पैरेलल में जोड़ना आता है ना आपको। अब देखो पैरेलल में वोल्टेज तो सेम रहता है ना, यानी इन सब तीन तीन के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस रहेगा, थाउजेंड वोल्ट रहेगा, थाउजेंड वोल्ट रहेगा। और हर एक कैपेसिटर कितना बियर करेगा, फोर हंड्रेड से कम, four hundred by three, sorry one thousand by three, three thirty nine, three thirty three point something something, ठीक है। तो यानी कि एक ब्रांच का कैपेसिटर कितना आया है, वन बाई थ्री। ये पूरी ब्रांच जो एक है, एक रो है, यानी कि equivalent capacitance, equivalent capacitance of one row कितना आएगा, वन बाई थ्री सी या वन बाई थ्री माइक्रोफैरेड, एक माइक्रोफैरेड ना, वन बाई थ्री माइक्रोफैरेड, और इसका भी वन बाई थ्री माइक्रोफैरेड, इसका भी वन बाई थ्री माइक्रोफैरेड। अगर एम रोज निकालोगे तो कितना हो जाएगा, टोटल कैपेसिटेंस जो हो जाएगा, total capacitance of the circuit, total capacitance of the circuit क्योंकि यहाँ पर आपने एम, ये क्या कहेंगे, एम रोज, एम रोज है ना इसमें, एम रोज आपने निकाली है, तो टोटल एम इंटू वन बाई थ्री हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? इज इक्वल टू कितना आपको चाहिए, यानी एम बराबर कितना चाहिए, छः, यानी आपको कितनी रो बनानी पड़ेगी, यानी आपको टोटल रो कितनी बनानी है, छः, और हर एक रो में कितना कैपेसिटेंस चाहिए, तीन, यानी टोटल कैपेसिटर कितने चाहिए, तो टोटल नंबर ऑफ कैपेसिटर कितने चाहिए, टोटल कैपेसिटर जो होंगे वो आपके छह अठारह, अठारह कैपेसिटर यूज करने पड़ेंगे आपको। समझ में आई बात नहीं आई? मिनिमम, मैक्सिमम में हमने देखो तीन से ज़्यादा भी लगा दिए थे, काम चल गया था, लेकिन तीन से ज़्यादा लगाने से क्या होता, उसकी वैल्यू धीरे धीरे कम होती जा रही थी। ठीक, नोट करिए इसको।